पुरानी कहानियों में मेसोपोटामिया की झलक। ये बड़ा एक छोटा सा एक रुचिकर भाग है इस अध्याय का कि कहानियाँ और मेसोपोटामिया और मेसोपोटामिया की चर्चा। मेसोपोटामिया इतना विकसित था और इतना प्रसिद्ध था, दुर्भाग्य से मेसोपोटामिया सभ्यता की खोज अब गत सौ डेढ़ सौ वर्ष पूर्व ही हुई, लेकिन ऐसा देखा गया है कि मेसोपोटामिया क्षेत्र से संबंधित जानकारियों का जिक्र किसी अन्य साहित्य में और उनकी कहानियों में मिलता है। आखिर ये कौन सी कहानियां हैं जिसका जिक्र किया जा रहा है? सबसे पहला है ईसाइयों का जो सबसे पवित्र ग्रंथ बाइबल। ईसाइयों का सबसे पवित्र ग्रंथ है धार्मिक ग्रंथ बाइबल। बाइबल में ओल्ड टेस्टामेंट, बाइबल में ओल्ड टेस्टामेंट जो प्रथम भाग में, उसमें एक हिस्सा है बुक ऑफ जेनेसिस। मैं पुनः दोहरा दूं, बाइबल, बाइबल का प्रथम भाग ओल्ड टेस्टामेंट, ओल्ड टेस्टामेंट का एक भाग बुक ऑफ जेनेसिस। उस बुक ऑफ जेनेसिस में शिमार नाम के एक जगह की चर्चा है। ऐसा माना जाता है यह शिमार कुछ नहीं बल्कि सुमेर है। हमने सुमेरियन राज्य की चर्चा सुनी है, पढ़ी है, तो ये बिल्कुल साबित होता है कि शिमार कुछ नहीं बल्कि शायद सुमेर होगा। और इसमें सुमेर को ईंटों से बना हुआ शहर बताया गया है, यानी पत्थरों का उपयोग वैसे भी वहाँ नहीं था क्योंकि पत्थर नहीं थे, तो इसलिए ऐसा माना जाता है कि यह शिमार सुमेर ही है। और यूरोप के जो पादरी थे, जो ईसाई धर्म के धर्म प्रचारक, धर्म गुरु होते हैं, उनको पादरी कहा जाता है। यूरोप के पादरी और उसके साथ ही सिद्धांत, इन लोगों का कहना है कि मेसोपोटामिया जो है वो उनके पूर्वजों की पवित्र धरती है। तो इन्हें धार्मिक दृष्टि से ईसाई धर्म के जो धार्मिक मुखिया लोग हैं उनका ये विचार है कि उनकी सबसे पवित्र भूमि उस क्षेत्र में जो है वह अपने पूर्वजों की जो ज़मीन है वह है मेसोपोटामिया, उसे बहुत पवित्र मानते थे। जब इस जगह में पुरातात्विक खोज प्रारंभ हुई और, और बढ़ी तो ओल्ड टेस्टामेंट के जो शाब्दिक सत्य को बार बार ये सिद्ध करने की कोशिश की जा रही थी कि दोनों में एक, एक रूपता है, यानी ओल्ड टेस्टामेंट में जो लिखा है और जो खुदाई के समय जो दिख रहा है, इनमें बड़ी समानता है। तो एक तरीके से एक प्रयास भी चल रहा था। कई बार ये प्रयास अनायास था, कई बार ये प्रयास अनर्थक था, कई बार यह प्रयास गलत था, लेकिन फिर भी ऐसी संभावना है कि मेसोपोटामिया ही वह जगह है, सुमेर वही जगह है जिसका नाम शुमार, शिमार के रूप में जिक्र किया गया है बुक ऑफ जेनेसिस में। और वहाँ के कुछ कैरेक्टर, वहाँ के कुछ पात्र, वहाँ की कुछ घटनाएं कुछ हद तक मेसोपोटामिया में हुई घटनाएं पात्रों से मेल खाती हैं। दूसरा, बाइबल में एक बहुत बड़ी घटना है जो आप सबको मालूम होगी, जल प्लावन। जब पूरी दुनिया पानी में डूब जाती है, उस पर कई फिल्में भी बनी हैं और ये एक बहुत बड़ी ऐतिहासिक घटना, माइथोलॉजिकल घटना मानी या पौराणिक घटना मानी जाती है। तो उस जल प्लावन की घटना का जिक्र है इस कहानी में। आ, इसका उल्लेख मिलता है मेसोपोटामिया के जल प्लावन का, ऐसा माना जाता है। बाइबल के अनुसार जल प्लावन पृथ्वी में संपूर्ण जीवन को नष्ट करने वाला था। जो बाइबल में जिक्र है कि जल प्लावन जो है, प्लावन मतलब डूब जाना, जल में डूब जाना, तो जल प्लावन से पूरी दुनिया डूबने वाली थी और पूरा जीवन समाप्त होने वाला था। यानी there will be there will be nobody who will be live, किसी में जीवन नहीं रहेगा, जीवन समाप्त हो जाएगा। किंतु ईश्वर ने जल प्लावन के पश्चात भी जीवन को पृथ्वी पर सुरक्षित बनाए रखने के लिए नोवा नाम के कैरेक्टर को तैयार किया। नोवा नामक एक मनुष्य को का चयन किया। किस लिए? कि जल प्लावन के बाद भी जीवन बना रहे। उस जीवन को बनाए रखने में जिस पात्र की मदद या जिस पात्र को ईश्वर ने तैयार किया उसका नाम था नोवा। नोवा क्या करता है, कहानी के अनुसार, माइथोलॉजी के अनुसार, एक बहुत बड़ी नौका बनाता है, पहले से तैयार करता है, और उस नौका में जितने तरह के जीव जंतु हैं उन जीव जंतुओं का एक एक जोड़ा उस नाव में बैठा देता है। जब जल प्लावन होता है और इस बहुत बड़ी नाव बनाई और इसमें जीव जंतुओं का जोड़ा रखा, जब जल प्लावन होता है तो नाव में जितने जोड़े रखे गए थे विभिन्न जीव जंतुओं को के, उनको छोड़कर बाकी पूरा जीवन समाप्त हो जाता है। यही जल प्लावन कहलाता था और आ, बाकी सब खत्म हो जाता है। ये जो घटना है ये वहाँ की मेसोपोटामिया के परंपरागत साहित्य में भी पाई गई है और इसलिए इस परंपरागत साहित्य में मिली हुई यह घटना का जिक्र बाइबल में भी है। तो ऐसा लगता है कि बाइबल में दी हुई घटना इसी क्षेत्र के की ओर इशारा करती है जिसे हम मेसोपोटामिया कहते हैं।
इस कहानी के जो मुख्य पात्र को जीव शूद्र कहा गया और जीव शूद्र को दूसरा नाम दिया गया उतता पिष्टिम। जीव शूद्र या उतता पिष्टिम, ये इस कहानी का मुख्य पात्र है। वो मुख्य पात्र और इसमें बाइबल में दी हुई घटनाओं में और घटनाक्रम में, चाहे वो जल प्लावन की घटना हो, चाहे वो शिमार नाम हो, इससे ऐसा लगता है कि दोनों में कुछ सामंजस्य है। तो पुरानी जो कहानियाँ हैं उसमें ये सब जो बातें आ रही हैं, ये निश्चित रूप से कई इतिहासकारों का कहना है मेसोपोटामिया की झलक देती हैं। मेसोपोटामिया की परंपरा उनकी कथाओं से दिखती है और वहाँ की परंपरागत परंपरागत कथाओं के अनुसार उस्क के शासक एन मरकर ने ही मेसोपोटामिया में सबसे पहले लेखन और व्यापार शुरू किया था। तो वह कौन सा शासक था जिसने लेखन भी शुरू किया और व्यापार भी शुरू किया? तो उत्तर है एन मरकर, जो उस्क का शासक था। एक अन्य परंपरागत कथा के अनुसार उस्क के राजा एन मरकर ने अपने राज्य के एक सुंदर मंदिर को सुसज्जित करने के लिए बहुत ही सुंदर लाजवर्द और रत्न धातु लाने के लिए एक दूत को अरट्टा नामक राज्य के शासक के पास भेजा। मैं पुनः दोहरा दूँ कि जो राजा था एनमरकर, जिसने लेखन और व्यापार की शुरुआत की मेसोपोटामियन काल में, उसने जो एक मंदिर बनवाया उसको सजाने के लिए, सुसज्जित करने के लिए, उसको उसको बहुत अलग बनाने के लिए उसे कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ी, जैसे बहुमूल्य लाजवर्द और बहुमूल्य रत्न धातुएँ, जो अरट्टा नाम के राज्य में उपलब्ध थी। तो एनमरकर ने अपने दूत को अरट्टा नाम के राज्य के शासक के पास भेजा। दुर्भाग्य कि ये दूत अपनी बात को अरट्टा राजा को नहीं समझा पाया, क्योंकि भाषा अलग थी। और नहीं समझा पाने का परिणाम क्या हुआ कि जिस पर्पस से गया था, जिस उद्देश्य से गया था, वो पूरा नहीं हो पाया। तब क्या हुआ? तब राजा एनमरकर ने अपने हाथ से चिकनी मिट्टी की पट्टिका बनवाई और उस पर शब्द लिख दिए। उसने यह पट्टिका अरट्टा के राजा को दी। ये शब्द कीलाकार थे।
इससे पता चलता है कि एनमर्कर ने मेसोपोटामिया में सर्वप्रथम लेखन और व्यापार की शुरुआत की थी। ये इन्हीं पट्टिकाओं के माध्यम से हमको जानकारी मिलती है कि सबसे पहली शुरुआत एनमर्कर ने की और किस तरीके से इसकी शुरुआत हुई, ये मैंने आपको बताया कि किस प्रकार उसे कुछ चीज़ों की ज़रूरत थी अपने मंदिर को सजाने के लिए। जिस राजा के पास उसने अपने दूत को भेजा, वह राजा इनकी भाषा नहीं जानता था। परिणाम स्वरूप ये दूत वापस आता है और एनमर्कर जो उसका राजा था उसको बताता है दिक्कत। जिस ऐसा सुनने पर एनमर्कर क्या बनाते हैं? पट्टिकाएं बनाते हैं। और उसने उन पट्टिकाओं पर कुछ लिखा, कुछ शब्द लिखे और उसे राजा को प्रदान किया। ये कीलाकार शब्द थे। यहीं के लोग मिट्टी की पट्टिकाओं पर लिखा करते थे और उनकी लिपि कीलाकार हुआ करती थी और इससे कुछ सांकेतिक जानकारी सामने वाले को मिल जाती थी और एक तरीके से कार्य संपन्न हो जाता था। पुरानी कहानियों में मेसोपोटामिया की झलक को लेकर एक विवरण और, जल प्लावन का विवरण आपने सुना ही, उसी प्रकार एक और रोचक विवरण है और वह है, उसका संबंध है गिलगमेश से। गिलगमेश गिलगमेश नामक महाकाव्य से ये जानकारी मिलती है कि मेसो के लोगों को अपने नगर पर बहुत गर्व था। मेसोपोटामिया के जो लोग थे वे बड़े गौरवान्वित थे अपने शहरों के लिए, चाहे वो उरुक हो, चाहे वो प्लाश हो, चाहे दूसरे बेबीलोन हो, और उस पर बड़ा उनको घमंड महसूस होता था। ऐसा कहा जाता है कि गिलगमेश जो एक पात्र है, गिलगमेश ने राजा एनमर्कर के पश्चात अनेक नगरों पर शासन किया। ऐसी ऐसी साहित्य में इस बात का जिक्र है कि जब राजा एनमर्कर खत्म हुए उसके बाद गिलगमेश ने अनेक शहरों पर शासन किया और उस पर अपना साम्राज्य बढ़ाया। गिलगमेश एक महान वीर था, बहुत बड़ा योद्धा था, वीर था और दूर दूर के प्रदेशों से प्रदेशों पर उसने विजय प्राप्त की और अपना साम्राज्य बढ़ाया था। उसके साम्राज्य में जो नगर थे वहाँ के रहवासी को नगरों से प्रेम था। यह बात, इस बात का जिक्र मिलता है कि गिलगमिश किसी समय अपने एक बहुत शूरवीर मित्र को, जो उसका बहुत निकट का मित्र था, अचानक उसकी मृत्यु हो जाती है। गिलगमिश बहुत हताश हो जाता है, बहुत निराश हो जाता है और बहुत दुखी हो जाता है। परिणाम कि एक तरीके से उसे संसार के माया मोह से मुक्त होने की इच्छा होती है और वो सोचता है कि आदमी मरता क्यों है। आपको याद होगा गौतम बुद्ध भी यही जानकारी खोजने के लिए निकले थे कि आदमी मरता क्यों है, आदमी बूढ़ा क्यों होता है। तो यही स्थिति कमोबेश गिलगमिश की भी हुई और उसने निर्णय किया कि ये जो मेरा मित्र मरा है तो और अब समाप्त हो गया है, दुनिया से चला गया है, उससे मैं कभी नहीं मिल सकता, तो अमरत्व भी हो सकता है क्या? क्या अमर भी हो सकते हैं लोग? ऐसा क्यों संभव नहीं है? अमर होना भी संभव होगा, उसको खोजना पड़ेगा। तो अमरत्व की खोज में साहित्य के अनुसार गिलगमिश निकल पड़ता है और अब पूरी दुनिया में यहाँ वहाँ घूमता है, दुनिया भर में खोजता है, लेकिन अमरत्व कभी मिलेगा? एक छोटी सी घटना भारत के परिप्रेक्ष्य में भी है कि जब गौतम बुद्ध तपस्या कर रहे थे एक पेड़ के नीचे, जब वो गौतम बुद्ध नहीं बने थे, बुद्धि प्राप्त होने के पूर्व जब वो तपस्या कर रहे थे, तो एक महिला रोते रोते उनके पास आई, उनकी तपस्या भंग कर दी। तो इन्होंने पूछा कि बताओ क्या हो गया? गौतम बुद्ध ने पूछा। महिला ने कहा, मैंने अपना पुत्र खो दिया है, मेरे पुत्र को जिंदा कर दो, मैं बहुत सुनी हूँ आपके बारे में, आपकी सुनकर निर्मल कीर्ति आपको सिद्ध तपस्वी दान, आई हूँ तव चरणों में दीजिए उसको जीवन दान। बुद्ध ने कहा, सुनो हे देवी, खोज लो ऐसा एक परिवार, जहां का मरा न हो कोई, वहां से ले आओ तिल चार। बुद्ध ने यही कहा कि ठीक है, मैं इसे जिंदा कर दूंगा, तुम एक काम करो, आसपास शहर में जाओ और वहाँ एक परिवार, जिस परिवार में भी कोई ना मरा हो, वहाँ से तिल के चार दाने ले आना, उस दानों से मैं इलाज कर दूंगा और आपका पुत्र जिंदा हो जाएगा। पर ऐसा हो सकता है क्या कि कोई भी परिवार में कोई मरा ही ना हो? महिला निराश होकर आती है और उसकी आंखें खुल जाती हैं। गिलगमिश ने पूरी दुनिया की यात्रा की इस खोज में कि अमृत कैसे मिले, और एक दिन वह अंततः निराश होकर वो अपने नगर उरुक पहुंच गया वापस। और उरुक की जो शहर की जो सीमा है उसकी चार दीवारी, उसके आसपास वो घूम रहा था, बड़ी चिंता में था, सोच रहा था क्या करना है क्या नहीं, और निराशा थी। अचानक उसकी नज़र वहाँ पे भ्रमण करते हुए उसकी दृष्टि उन पकी हुई ईंटों पर पड़ी जिसकी नींव पर वे चार दीवारें खड़ी थी। पकी हुई ईंटें पर उसकी नज़र पड़ गई अचानक। ऐसा नहीं कि पूर्व में उसने नहीं देखा था या उसे मालूम नहीं था। ये कुछ बातें क्षणिक होती हैं और कुछ बातें किसी क्षण में होती हैं। तो उस क्षण में उसकी अचानक नज़र पड़ी उन ईंटों पर और आ, उसको उसने महसूस किया कि ये ईंटें इसी पर तो पूरी नींव खड़ी हुई है, नींव डाली गई है। इस बात की समझ के बाद वो थोड़ा भाव विभोर हो गया और उसके बाद उसको ये रियलाइजेशन हुआ कि अमरत्व जैसी कोई चीज़ नहीं है, लोगों का आना जाना लगा रहता है। ये कहानी जो है, ये कहानी भी मेसोपोटामिया से संबंधित, गिलगमिश से संबंधित अन्य साहित्य में भी मिलती है। तो ये साहित्य की झलक यहाँ पर दिखाई गई है। इस कहानी का तात्पर्य यह है कि नगरवासियों को अपने शहर से प्रेम था। गिलगमिश भी जब अपने शहर वापस लौटा, उरुक वापस लौटा, तो उरुक में ही उसे सांत्वना मिली। उरुक आने पर ही उस ईंटों को देखकर, उस चार दीवारी जिससे बनी थी उन ईंटों को देखकर उसको राहत मिली, सांत्वना मिली, रियलाइजेशन हुआ, बुद्धि मिली, समझ आई। तो उसके बाद स्थिति बदली। कुल मिलाकर मेसोपोटामिया की सभ्यता बड़ी विशाल, बहुत महत्वपूर्ण और विश्व इतिहास की एक महत्वपूर्ण सभ्यता मानी जाती है। इसके विभिन्न भागों को हमने पढ़ा है, हमने देखा, समझा और इनके पहलुओं को समझ के निश्चित रूप से इस निष्कर्ष पे हम पहुंच सकते हैं कि मेसोपोटामिया की सभ्यता कुछ मामलों में सिंधु घाटी की सभ्यता से पीछे तो थी, लेकिन निश्चित रूप से वह एक पायनियरिंग सभ्यता थी, एक ऐसी सभ्यता जिसने कई नई चीज़ों को पहली बार मानव जाति में जन्म दिया।